Hello friends, mere Is YouTube Chanel में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में बताने वाला है कि अपना adhar card me email ID कैसे ऐड करें। हाँ फ्रेंड्स, आप अपना घर बैठे एक मोबाइल फ़ोन के मदद से आप अपना adhar card me email ID add कर सकते हैं। आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है फ्रेंड्स, आप अपना घर बैठे एक मोबाइल फ़ोन के मदद से आप अपना adhar card me email ID add कर सकते हैं। हाँ फ्रेंड्स, Email ID add करने का एक सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि अगर आपको CSC CSP लेना है तो अपना adhar card me email ID add करना बेहद ज़रूरी होता है। हाँ फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स अगर आपको भी CSC यानी कि CSP लेना है तो फिर ये वीडियो आपके लिए है। फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ज़रूर देखें। आपको एक स्टेप बाय स्टेप हम बताने वाला है कि adhar card me email ID कैसे ऐड करें। हाँ फ्रेंड्स, तो फिर वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ज़रूर देखें। फ्रेंड्स, अगर हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल घंटे को दबा लेना ताकि इसी तरह के लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आप अपना मोबाइल फ़ोन के गूगल क्रोम को ओपन कर लीजिए। जैसे कि हम अपना मोबाइल फ़ोन में गूगल क्रोम को ओपन कर लिया है। ओपन करने के बाद फ्रेंड्स, आपको इस सर्च बॉक्स में लिखना है Aadhaar card link to email ID। हाँ फ्रेंड्स, आपको सर्च बॉक्स में टाइप करना है Aadhaar card link to email ID। जैसे कि देखिए हम टाइप कर दिए फ्रेंड्स, तो चलिए हम सर्च में क्लिक कर देते हैं। तो फ्रेंड्स, जैसे हम सर्च पर क्लिक करते हैं तो मेरा मोबाइल स्क्रीन पर कुछ ऐसा वाला इंटरफेस खुल जाता है जो कि हमें email ID Aadhaar card में ऐड करना है। तो फ्रेंड्स, हमें इस ऑप्शन पर क्लिक कर देना है, वेरीफाई ईमेल। हाँ फ्रेंड्स, इस ऑप्शन पर हमें क्लिक कर देना है। तो चलिए सिंपली हम इस पर क्लिक कर देते हैं। तो फ्रेंड्स, इस पर क्लिक करने के बाद मेरा मोबाइल में कुछ ऐसा वाला इंटरफेस खुल गया है जो कि जिस आधार कार्ड में आपको email ID add करना है उस आधार नंबर को यहाँ डाल देना है। तो चलिए हम सिंपली अपना आधार नंबर डाल देते हैं। तो फ्रेंड्स, हम अपना आधार नंबर डाल दिया है और आपको यहाँ अपना Email ID को भी डाल देना है। तो चलिए हम अपना Email ID को डाल देते हैं।
तो friends चलिए हम अपना Email ID को भी डाल दिए। आपको यहाँ मतलब कि कैप्चर को भी डाल देना है, कैप्चर को भी फिल कर देना है। तो चलिए कैप्चर को भी फिल कर देते हैं। तो friends capture को डालने के बाद आपको यहाँ एक ऑप्शन दिख रहे हैं सेंड OTP, तो फिर इसमें क्लिक कर देना है। चलिए हम OTP में क्लिक कर दिए। तो friends send OTP में क्लिक करने के बाद मेरा ऑलरेडी Email ID add किया हुआ है, इसलिए friends मेरा दिखा रहा है the email you have enter already verify. हाँ friends, मेरा Email ID पहले से ही ऐड किया हुआ है, इसलिए मेरा ये मैसेज आ गया है। अगर आपका Email ID नहीं मैसेज होता है तो आपका इसमें आ जाएगा Email ID verify success. हाँ friends, तो आप भी इस तरह से आप अपना adhar card me email ID add कर सकता है। तो friends उम्मीद है कि एक छोटा सा वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो friends अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर देना और हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल घंटे को भी दबा लेना, ताकि इसी तरह का लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। तो फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thanks.